हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे ampicillin antibiotic के बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिएगा, ampicillin जो एंटीबायोटिक है ये एक पेनिसिलिन ग्रुप की एंटीबायोटिक होती है। जो एंटीबायोटिक्स होती हैं उनको अलग अलग ग्रुप के अंदर डिवाइड किया गया है। तो जैसे पेनिसिलिन एक ग्रुप है, सिफेलोस्पोरिन एक ग्रुप है, तो ampicillin जो है वो पेनिसिलिन ग्रुप के अंदर आती है। ओके, ये आपको याद रखना है। और ampicillin का यूज़ किया जाता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए। बैक्टीरिया की वजह से अगर इन्फेक्शन हो जाए तो वहाँ पे ampicillin antibiotic का यूज़ किया जाएगा ताकि बैक्टीरिया को ख़त्म किया जा सके। ओके, तो यहाँ पे आपको अमोक्सिसिलिन कैप्सूल दिख रहा होगा 500 सौ एम जी की स्ट्रेंथ में। ओके, तो ये पिक्चर है। अब इसके यूज़ के बारे में बात करते हैं, कहाँ कहाँ इसका यूज़ किया जाएगा। तो चलिए थोड़ा सा डिटेल में इसके यूज़ के बारे में जानते हैं। पॉइंट टू पॉइंट मैं आपको सारी चीज़ें क्लियर करूँगा। देखिएगा, सबसे पहला यूज़ है ब्रोंकाइटिस के अंदर। ब्रोंकाइटिस का मतलब क्या होता है, सबसे पहले मतलब समझिए। ब्रोंकाइटिस का मतलब होता है ब्रोंकाई के अंदर इन्फ्लामेशन। ब्रोंकाई होती है सांस की नली और इन्फ्लामेशन का मतलब होता है सूजन। अगर सांस की नली में बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से सूजन आ जाए तो उस कंडीशन में उस सूजन को ठीक करने के लिए ampicillin antibiotic का यूज किया जाएगा। ठीक है, तो पहला यूज हो गया ब्रोंकाइटिस के अंदर। दूसरा यूज, दूसरा यूज है साइनसिटिस के अंदर। साइनस के अंदर अगर सूजन आ जाए, है ना, साइनस क्या आपको दिख रहा होगा, ये अलग तीन टाइप के साइनस यहाँ पे दिखाए हैं। ठीक है, तो ये मैक्सिलरी साइनस हो गया, जैसे ऊपर की तरफ है ये फ्रंटल साइनस हो गया, है ना, ये बीच में यहाँ पे दिखाई आपको ग्रीन ग्रीन दिख रहा होगा, ध्यान से देखिएगा, ये ग्रीन ग्रीन दिख रहा होगा, है ना, ये स्फेनोइड साइनस है। तो अगर इन साइनस के अंदर बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से सूजन आ जाती है तो इस कंडीशन के अंदर भी ampicillin antibiotic का यूज किया जाता है। नेक्स्ट हमारा है ओटाइटिस मीडिया। अगर कान के अंदर सूजन आ जाए, कान के अंदर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाए मिडल ईयर के अंदर, तो वहाँ भी ampicillin antibiotic का यूज किया जाता है। नेक्स्ट यूज़ किया जाता है गोनेरिया के अंदर। गोनेरिया एक सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़ है जो कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से होती है। तो गोनेरिया के अंदर जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है उसको ख़त्म करने के लिए ampicillin antibiotic का यूज किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा आता है कोलीसिस्टाइटिस। ठीक है, ये क्या होता है, आपने नाम सुना होगा गाल ब्लैडर का। गाल ब्लैडर को हिंदी के अंदर कहते हैं पित्त की थैली। तो पित्त की थैली के अंदर अगर सूजन आ जाती है तो उस कंडीशन के अंदर भी उसको ठीक करने के लिए ampicillin antibiotic का यूज किया जाता है। ठीक है, तो नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट मैंने लिखा है एच पाइलोरी, ये एक बैक्टीरिया होता है, है ना। एच पाइलोरी एक बैक्टीरिया होता है जो कि अल्सर कोज करता है, यानी कि जो कि छाले कोज करता है, है ना। छाले क्या होते हैं आपको पता होगा, पेट और आंत के अंदर इस बैक्टीरिया की वजह से छाले हो जाते हैं। बैक्टीरिया का नाम क्या है आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, एच पाइलोरी। तो एच पाइलोरी बैक्टीरिया की वजह से पेट और आंत के अंदर छाले हो जाते हैं। तो उस कंडीशन में इन छालों को ठीक करने के लिए ampicillin का यूज किया जाएगा। अब जो ampicillin antibiotic है वो इस बैक्टीरिया को क्या कर देगी, ख़त्म कर देगी, है ना। अगर ये बैक्टीरिया ख़त्म हो गया तो जो अल्सर हुए हैं वो ऑटोमेटिक ठीक हो जाएंगे। ठीक है, तो ये जो पॉइंट बताया ना मैंने अभी, यही पॉइंट मैंने अमोक्सिसिलिन की वीडियो के अंदर भी बताया था जब मैंने अमोक्सिसिलिन के यूज बताए थे। तो पेट और आंत के अंदर एच पाइलोरी बैक्टीरिया की वजह से अगर छाले होते हैं तो वहाँ पे हम अमोक्सिसिलिन का भी यूज़ कर सकते हैं और ampicillin antibiotic का भी यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो ये तो हो गए हमारे यूज जो कि ampicillin antibiotic के हैं। ठीक है, अब आगे मैंने दो यूज़ और लिखे हैं। पहला है यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन यानी कि यूटीआई। तो यूरिनरी ट्रैक्ट अगर इन्फेक्शन है, ये भी बैक्टीरिया की वजह से होता है, उस कंडीशन के अंदर भी ampicillin का यूज किया जाता है, लेकिन बहुत ही रेयरली किया जाता है। वही बात इसके अंदर है कि टाइफाइड के अंदर भी ampicillin का यूज किया जाता है, लेकिन बहुत ही रेयरली किया जाता है, क्योंकि जो ampicillin है वो टाइफाइड के अंदर रेजिस्टेंट हो जाती है, यानी कि काम नहीं कर पाती है। तो दोनों ही कंडीशन में यूज़ तो किया जाता है ampicillin का, लेकिन रेयरली किया जाता है, है ना। कॉमनली यूज इन कंडीशंस के अंदर किया जाता है ampicillin antibiotic का। I hope आपको ये जो यूज़ है ampicillin antibiotic के, ये अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अब इसकी डोज के बारे में बात करते हैं, क्या इसकी डोज रहनी चाहिए। ठीक है, तो मैं बात करता हूँ एडल्ट डोज की। अगर किसी की उम्र 12 साल से ऊपर है तो उसको एडल्ट डोज के अंदर कंसिडर किया जाता है, और अगर किसी की उम्र 12 साल से नीचे है तो उसको चाइल्ड डोज के अंदर कंसिडर किया जाता है। यहाँ पे मैं चाइल्ड डोज नहीं बताने वाला हूँ। चाइल्ड डोज मतलब कि अमोक्सिसिलिन बच्चों में, सॉरी ampicillin बच्चों में कैसे यूज़ की जाती है वो एक अलग वीडियो में मैं बताऊंगा। फ़िलहाल मैं आपको बताता हूं एडल्ट डोज क्या है ampicillin antibiotic की। तो इसकी डोज होती है ढाई सौ से पाँच सौ एम जी हर छः घंटे के बाद। ओके, अब ढाई सौ से पाँच सौ एम जी यानी कि ढाई सौ एम जी भी दे सकते हैं और पाँच सौ एम जी भी दे सकते हैं, और दिन में तीन बार दे सकते हैं, है ना।
सुबह, दोपहर और शाम को। देखिए, अगर पेशेंट को इन्फेक्शन कम है तो उसको ढाई सौ एम जी दवा दी जाती है तीन टाइम दिन में, सुबह, दोपहर और शाम को। अगर इन्फेक्शन ज़्यादा है तो वहाँ पे फिर पाँच सौ एम जी दी जाती है। तो इसलिए मैंने कहा ढाई सौ से पाँच सौ एम जी हर छः घंटे के बाद ampicillin antibiotic दी जा सकती है। हर छः घंटे का मतलब है कि आप दिन में तीन बार दे सकते हो, मैक्सिमम चार बार दे सकते हो, ठीक है। नॉर्मली तीन बार दी जाती है। आगे बात करते हैं साइड इफ़ेक्ट। Ampicillin दवा के क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट होते हैं। तो सबसे जो कॉमन साइड इफ़ेक्ट है वो Diarrhoea यानी कि लूज मोशन देखने को मिलता है। बाकी साइड इफ़ेक्ट इसके हो सकते हैं नोजिया, वोमिटिंग, उल्टी आना जैसे रैशेज हो सकते हैं, या फिर जो जीभ है, टंग है, वो ब्लैक हो सकती है। तो ये कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं ampicillin antibiotic के। ज़रूरी नहीं है कि हर किसी के अंदर ये साइड इफ़ेक्ट देखने को मिले, किसी किसी पेशेंट के अंदर ये साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं। अगर ampicillin लेने के बाद इनमें से कोई भी साइड इफ़ेक्ट या इनके अलावा कोई भी साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलता है तो पेशेंट को तुरंत ये दवा बंद कर देनी चाहिए और डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए, ठीक है। आगे मैं बात करता हूँ ड्रग इंटरेक्शन की, यानी कि जो ये ampicillin दवा है इसके साथ कौन-कौन सी ऐसी ड्रग है जो इंटरेक्ट करती है, जैसे कि एलोप्यूरिनोल, ठीक है, allopurinol, chloramphenicol, tetracycline, typhoid vaccine, cholera, cholera vaccine, BCG vaccine, estrogens, sodium picosulfate और सल्फोनामाइड। ये जितनी भी दवा मैंने अभी बोली हैं इन सब के साथ जो ampicillin है वो इंटरेक्ट करती है, यानी कि इनके साथ नहीं देनी चाहिए क्या ampicillin, कभी भी साथ में नहीं देनी चाहिए, क्योंकि ampicillin का जो इफ़ेक्ट है वो कम हो जाता है अगर इनके साथ दवा दी जाती है। तो ये ड्रग इंटरेक्शन होता है, इनके साथ नहीं दी जानी चाहिए, ठीक है। तो ये था ampicillin दवा के बारे में, ampicillin antibiotic के बारे में। मैंने आपको इसके यूज़ बताए, मैंने इस आपको इसको साइड इफ़ेक्ट बताए और एडल्ट डोज के बारे में बताया और इसके ड्रग इंटरेक्शन बताए। I hope आपको अच्छे से समझ में आए होंगे, ठीक है। अगर आपको समझ में आया है तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो ये थी हमारी एंटीबायोटिक ampicillin के बारे में। हमने इससे पहले अमोक्सिसिलिन एंटीबायोटिक के बारे में डिस्कस किया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप वो वीडियो भी देख सकते हो, Playlist के अंदर जाना, वहाँ पे आपको दिख जाएगी, ठीक है। तो आगे कंटिन्यू हम करते रहेंगे, है ना। एंटीबायोटिक के पे के ऊपर वीडियो धीरे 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 लाते रहेंगे। जैसे ये पेनिसिलिन ग्रुप की एंटीबायोटिक है, सबसे पहले ये ख़त्म करेंगे, फिर सिफेलोस्पोरिन की एंटीबायोटिक पे आएंगे। तो एक एक ग्रुप एंटीबायोटिक का लेके हम चलेंगे और धीरे धीरे एक एक करके एंटीबायोटिक के अंदर के बारे में हम कवर करता चले जाएंगे, ठीक है। जैसे ही लगभग मोस्टली एंटीबायोटिक कवर हो जाएंगे ना, फिर हम एक कंबाइंड वीडियो बताएं बनाएंगे जिसके अंदर हम सारी ही एंटीबायोटिक के बारे में एक ही वीडियो में समझा रहे होंगे, तब आपको पूरी क्लैरिटी हो जाएगी एंटीबायोटिक्स के बारे में, ठीक है। तो।
आज की वीडियो में इतना ही। आई होप आपको समझ में आया होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।